अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, हम चैप्टर Future king की कॉम्प्रीहेंशन कर रहे हैं। आज हम उसमें करेंगे look at the pictures below and describe what is happening in these pictures. जो नीचे पिक्चर्स दी हैं उनकी तरफ देखें और डिस्क्राइब करें कि क्या हो रहा है। राइट द स्टोरी और उसके अकॉर्डिंगली स्टोरी लिखें। आपने देखा है ये एक पिक्चर है, इसमें एक आपको Dog नजर आ रहा है, कुत्ता, और उसके आगे एक बोन पड़ी हुई है। वंस अपॉन अ टाइम, एक दफा का जिक्र है, there lived a stray dog in a small town. एक छोटे से कस्बे में एक आवारा कुत्ता रहता था। One day the dog got a juicy bone from a butcher's shop. एक दिन कुत्ते ने एक हड्डी पाई बुचर्स शॉप, बुचर्स कहते हैं कसाई को, कसाब की शॉप से, दुकान से उसे एक हड्डी मिली। All excited he picked it up and looked for a secluded place to enjoy it at ease. वो बहुत ज़्यादा पुरजोश हुआ, उसने वो हड्डी उठाई और एक तन्हाई की जगह देखने लगा जहाँ पे वो आराम से बैठकर हड्डी को एंजॉय कर सके, लुत्फ़ अंदोज़ हो सके। He ran to a nearby river side to enjoy the bone all by himself. As he was chewing the bone, he happened to look down into the river. The dog was quite surprised as he saw his own reflection in the river. कुत्ता जो है वो एक, अ, जो है दरिया किनारे जो है वो चला गया हड्डी को लेकर कि वो आराम से बैठकर इसको खा सके। जब वो, अ, जो है बोन को चबा रहा था तो उसने नीचे, अ, दरिया में झांका और वो बहुत हैरान हुआ जब उसने अपनी, अपना अक्स पानी में देखा। आप देख रहे हैं कि कुत्ता दरिया के ऊपर खड़ा है और उसे नीचे अपनी रिफ्लेक्शन यानी अपना अक्स नजर आ रहा है। He mistook it, it for another dog with a juicy bone in its mouth. उसने इसको गलती से समझा कि कोई और कुत्ता है जो कि, अ, अपनी हड्डी को मुंह में लेकर बैठा हुआ है। He greed, the greedy dog wanted to snatch that bone also, so he opened his mouth to bark at his own reflection, hoping to scare the other dog away so that he could get that bone too. But Alas, the bone fell down from his mouth into the river with a splash. जो लालची कुत्ता था वो दूसरे कुत्ते से अप बोन छीनना चाहता था। उसने अपना मुंह खोला अपनी अक्स के ऊपर। वो चाहता था कि दूसरे कुत्ते को डरा दे, लेकिन हुआ ये कि एक स्प्लैश के साथ उसकी अपनी जो हड्डी है वो भी पानी में गिर गई। The dog lost his piece of bone because of his greed and had to away hungry. अपने लालच की वजह से उसने अपनी बोन को ज़ाया कर दिया और वो भूखा ही रहा। तो प्यारे बच्चों, इससे हमें क्या नतीजा है? Don't be greedy, लालच नहीं करना चाहिए, लालच बुरी बला है। तो प्यारे बच्चों, आप Urdu और English सीख रहे हैं तो इसके साथ कुरान मजीद को तर्जुमे से पढ़ना मत भूलिएगा। कुरान ही हमें सीधे रास्ते पर रख सकता है और लालच से बचा सकता है। तो कुरान को रोज़ तर्जुमे के साथ कम अज़ कम तीन आयात पढ़ें, दुनिया की कामयाबी भी हासिल करें और आखिरत की भी। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को like करें, share करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।